Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं जो आप सबके साथ हेयर रेमेडी शेयर करूंगी, ये हमारे ग्रे हेयर को बहुत ही अच्छी तरह से कवर करेगी। तो चलिए देख लेते हैं इसे हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले लेंगे लोहे का बर्तन। लोहे का बर्तन लेना इम्पोर्टेंट है। उसमें आपको डालना है दो से तीन चम्मच रोस्टेड आंवला पाउडर, या फिर जो ड्राई आंवला आता है आप उसे रोस्ट कर लेंगे और इसमें डालेंगे। ठीक है, आंवला बालों को जड़ों से काला, लंबा, घना, मजबूत बनाता है और जब हम रोस्ट करके डालते हैं ये थोड़ा सा डार्क कलर देता है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे लगभग एक से डेढ़ चम्मच शिकाकाई पाउडर। शिकाकाई बालों का राजा कहा जाता है। बालों की ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसे शिकाकाई दूर नहीं कर सकता है। ये एक नेचुरल क्लींजर का काम करता है। उसके साथ साथ बालों को काला, लंबा, घना, मजबूत बनाता है। अब इसमें हम डालेंगे तुलसी पाउडर। देखिए, तुलसी भी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। बालों को काला, लंबा, घना बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है। फिर भी अगर आपके पास ये तुलसी पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच या फिर कड़ी पत्ते का पाउडर या फिर जो नीम के पत्ते आते हैं उसका पाउडर ऐड कर सकते हैं। ठीक है, मैंने तुलसी पाउडर का ऐड किया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे लगभग एक से डेढ़ चम्मच मेथी दाना पाउडर। मेथी दाना को भी मैंने पाउडर के रूप में ही यहाँ पर यूज़ किया है। आप चाहें तो खड़ा मेथी दाना भी यूज़ कर सकते हैं। मेथी दाना जो कि बालों की कई समस्याओं का समाधान करता है। प्रीमेच्योर ग्रे हेयर को ट्रीट करने के साथ साथ बालों में थिकनेस देता है, डीपली कंडीशनिंग करता है, एक शाइन देता है। इसमें हमने शिकाकाई भी ऐड की है, वो भी बालों को ड्राइनेस से बचाती है, बालों को सिल्की बनाती है। इसके बाद हम, हमने डाला है यहाँ पर पानी। लगभग दो कप के जितना बड़े कप पानी डालेंगे। पीने के पानी का यूज़ करेंगे, ठीक है, हार्ड वाटर का यूज़ नहीं करेंगे। उसके बाद मैंने इसे रखा है गैस पर। गैस के फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है। अब इन सब चीज़ों को हमें लगभग सात से आठ मिनट तक बहुत ही अच्छी तरह से बॉईल करना है। जैसे क्योंकि हमने ये सब चीज़ें आयन में डाली है, आयन की कढ़ाई में डाली है, तो ये सब चीज़ें आयन फोर्टिफाइड हो जाएगी तो हमारे बालों के लिए दुगना फ़ायदा होगा इन चीज़ों से। ठीक है, लगभग सात से आठ मिनट जब हो जाए आप देखेंगे पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, बिल्कुल ब्लैकिश दिखेगा क्योंकि ये आयन की कढ़ाई में है। उसके बाद हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसे आपको ढककर दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देना है। उसके बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा।
पूरी तरह से ब्लैकिश दिखेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें जो कुछ चीज़ें थी वो हल्की सी दरदरी थी, सब चीज़ें बिल्कुल पाउडर फॉर्म में नहीं थी, तो हमें इसे ग्राइंड करना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि अगर पाउडर फॉर्म में चीज़ें हैं तो अलग बात है, अगर पाउडर फॉर्म में नहीं है चीज़ें तो फिर हमें ग्राइंड करना पड़ेगा। अगर आपने पाउडर फॉर्म्स में ली है तो याद रखिए इस बात का कि पाउडर फॉर्म जो भी पाउडर्स हो वो प्योर हो, किसी अच्छी कंपनी के हो। मैंने पहले इसमें से थोड़ा सा पानी हटा दिया था, क्योंकि ऐसे ना हो कि ये जो रेमेडी है वो बहुत ही पतली हो जाए, क्योंकि हम बाद में पानी ऐड कर सकते हैं पर निकाल नहीं सकते, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो मैंने इसमें पहले पानी थोड़ा सा हटा दिया था, उसके बाद मैं सब चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरह से ग्राइंड करूँगी। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। अब देखिए मैंने इसे बहुत ही अच्छी तरह से एक स्मूथ सी पेस्ट बना ली है। अब हम इसमें डालेंगे हीना मतलब मेहंदी। हम इसमें एक दो चीज़ें और ऐड करेंगे, प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिए। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें हीना का कलर पसंद नहीं आता है, पर हमने इसमें हीना की मात्रा थोड़ी सी कम डाली है। फिर भी अगर आपको कलर पसंद नहीं आता है तो आप इसके बाद एक से दो दिनों के बाद आप इंडिगो पाउडर लगा सकते हैं, ठीक है। पर प्लीज़ chemical पर मत जाइए, मैंने बार बार कहा है, फिर से वही कहूँगी कि chemical पर मत जाइए। अब मैंने हीना डाली है अपने बालों के हिसाब से, आप अपने बालों के हिसाब से लगा डालेंगे, कितने थिक है आपके बाल या कितने लंबे हैं, या फिर आपको पूरे बालों में लबा लगाना है या फिर सिर्फ जड़ों में लगाना है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच, एक से दो चम्मच डालेंगे कॉफ़ी पाउडर। देखिए कॉफ़ी जो है, जो भी आपके घरों में कॉफ़ी हो, कॉफ़ी जो है ये एक नेचुरल डाई का काम करेगी, बालों के कलर को डार्क करेगी, उसके साथ साथ ये बालों में थिकनेस भी देगी क्योंकि इसमें कैफीन पाया जाता है। अब मैंने इसमें कॉफ़ी पाउडर ऐड कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने पानी निकाल के रखा था ना, इससे ही आपको स्मूथ पेस्ट बनानी है। नॉर्मल पानी का आप यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे बेस्ट रिजल्ट के लिए, इसलिए पानी आप पहले थोड़ा सा ज़्यादा डालिए। अगर ये पानी बच भी जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसे दूसरी बार यूज़ कर सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं या फिर अपने शैम्पू में डालकर भी यूज़ कर सकते हैं।
अब हम इसकी पहले एक थिक थोड़ी सी स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। अब इसमें आपको डालना है या तो लेमन जूस या फिर एप्पल साइडर विनेगर, जो भी आपको दोनों में से सूट करता हो। लगभग दो चम्मच की जितना मैंने यहाँ पर दो से ढाई चम्मच डाला है। ए सी वी मतलब एप्पल साइडर विनेगर, या आप यहाँ पर दो चम्मच लेमन जूस के भी ऐड कर सकते हैं। उससे और थोड़ा सा कलर डार्क होगा क्योंकि वो विटामिन सी से भरपूर होता है। उसके साथ साथ अगर डैंड्रफ की समस्या है हमारे बालों में तो वो भी ये चीज़ें ख़त्म करती है, खास करके जो विटामिन सी की चीज़ें होती है। उसके बाद इसे हम बहुत ही अच्छी तरह से एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि हो सके तो थोड़े से आप इसे बड़े बर्तन में बनाएं, क्योंकि क्या होगा, अगर आपकी कढ़ाई बड़ी होगी ना तो आप इसे चौ तरफ फैला सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से। और हर मतलब ये जो पूरी रेमेडी है ना, इसको आयन मिलेगा। इस तरह से आप इसे अगर फैला कर रखोगे उससे आपको और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर बर्तन छोटा है आपका तो आप उसे फैला नहीं पाओगे, पर अगर बर्तन या फिर तवा हो आपके पास अगर लोखंड का, तो आप उस पर भी बना सकते हैं, क्योंकि लोखंड का तवा भी आता है, उस पर भी आप इस रेमेडी को बना सकते हैं। या फिर इस तरह की अगर बड़ी कढ़ाई हो तो आप उसमें भी बना सकते हैं। उसके बाद आपको इसे ढककर कम से कम चौदह से पंद्रह घंटे या फिर एक दिन के लिए छोड़ना है। मैंने हमेशा कहा है कि कोशिश कीजिए कि ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए छोड़िए अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो। वैसे भी अभी थोड़ा सा ठंडा मौसम है तो अगर जो ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए छोड़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। उसके बाद अपने साफ बालों में छोटे छोटे सेक्शन करके एक थिक लेयर लगानी है, ठीक है। शावर कैप पहने तीन से चार घंटा ज़रूर रखें। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल पानी से धोना है, शैम्पू मत कीजिए एक से दो दिन। उसके बाद ऑयलिंग करने के बाद अच्छी तरह से शैम्पू कीजिए। वीक में एक बार यूज़ करें या दस दिनों में।